Welcome to my channel, mykitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ घर पर नान बनाने की रेसिपी। शादियों में तो बहुत खाए हैं, लेकिन आज मैं घर पर बना के खिलाऊंगी। बहुत आसान रेसिपी है और इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कटोरी मैदा लिया है। अगर आप मैदा खाना ना पसंद करते हैं तो आप आधा मैदा और आधा आटा भी ले सकते हैं। और इनके बीचों बीच एक होल बना लीजिए। और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर। यह बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं तो बगैर मिल्क पाउडर के भी बढ़िया नान बनेंगे। और आधा चम्मच खाने वाला सोडा और आधा चम्मच नमक मिलाएंगे। एक चम्मच डालेंगे बूरा, आप पिसी हुई चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और साथ में डाल देंगे तीन चम्मच तेल यानी कि ऑयल। और सभी चीज़ें एक साथ डलेंगी। और तेल डालने के बाद यहाँ पर डालेंगे हम दही। और सभी चीज़ों का एक साथ इस्तेमाल करेंगे, आगे पीछे नहीं। और दही से ही हम आटा बनाएंगे, पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। दही से ही अच्छे से गूंथ लेंगे आटे को। और जो एक कटोरी दही ली है उसका इस्तेमाल करेंगे, यानी कि मैंने थोड़ी सी बचा ली है, उसका भी साथ में इस्तेमाल करूँगी। मैंने सभी चीज़ें मेजरमेंट के हिसाब से बताई हैं, आप इसी तरह से सभी चीज़ें लें और अच्छा सा नान बनकर तैयार होंगे। और आपको याद दिला दूं, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसी लगी वीडियो। और बेल को प्रेस करना ना भूलें। बेल को प्रेस करने से मेरी नई नई वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएंगे। और ये देखिए, मैंने जो दही बची हुई थी उसको भी डाल दिया है और बिल्कुल अच्छे से डो लग रहा है। और ज़्यादा हार्ड ना हो, नरम डो लगाएंगे बिल्कुल, जिससे नान बेलने में आसानी होगी। अगर आटा टाइट होगा तो नान नरम नहीं बनेंगे। और ये देखिए, इस तरह से पूरी दही में अच्छे से मिक्स करके और आप पटक पटक के इसको करीब छः सात मिनट इस तरह से पटक पटक के करें ताकि ये नरम और मुलायम बन जाए आटा। और नरम और मुलायम से ही अच्छे नान बनेंगे। और ये देखिए, आटा चिकना हो गया है। इस तरह से पलट पलट के करने से हलवाई लोग भी ऐसे ही करते हैं। तो थोड़ा सा तेल लगा के एक बार फिर दो तीन मिनट इस तरह से पटक के मैंने नान का डो लगा लिया है। और इसको हम करीब एक घंटे रेस्ट के लिए रख देंगे।
रेस्ट के लिए ज़रूर रखें ताकि अच्छे से नरम और मुलायम हो जाए आटा। अगर टाइम है तो एक घंटा, अगर कम टाइम है आपके पास तो आधा घंटा ज़रूर रेस्ट के लिए रखें, क्योंकि रेस्ट करने से आटा सेट हो जाता है। और ये देखिए, एक घंटे के बाद मैंने फिर से थोड़ा सा मसल के चिकना कर लिया है और अब हम इसकी लोइयाँ तोड़ लेंगे। मैं पहले दो नान बना के दिखाती हूँ आपको और फिर सारे आटे की इस तरह से नान बना लेंगे। थोड़ा सा आटा लेंगे, जितना हम रोटी ले का लेते हैं ना, उससे थोड़ा सा ज़्यादा आटा ले और लोई बना के रख लीजिए। और अगर हाथों पर चिपक रहा है तो आप सूखा मैदा भी लगा सकते हैं ताकि हाथों पर ना चिपके। और ये देखिए, मैंने दो लोई बना कर रख ली है और बाकी के आटे को मैंने ढक के रख दिया है ताकि सूखे ना। और सूखे आटे में लपेट के हाथों से इस तरह से दबा लीजिए और फिर इसके ऊपर तेल लगा लीजिए। ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम ऐसा करेंगे ना, तभी हमारे सॉफ्ट नान बनेंगे। और ऊपर से थोड़ा सा सूखा मैदा छिड़क दीजिए और उसके बाद जैसे हम आलू भर के लोई को बनाते हैं तो आप उसी तरह से दोबारा से इसकी लोई बना लीजिए और फिर सूखे आटे में लपेट के एक रोटी की तरह बेल लीजिएगा। बाहर से महँगी मिलने वाली चीज़ें घर पर आसानी से सस्ते में बना सकते हैं और इसमें ज़्यादा झंझट नहीं है, बिल्कुल आसान है, बस थोड़ी सी मेहनत लगती है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए, मैंने पूरी रोटी को बेल लिया है। अब हम इसके ऊपर पहले तो थोड़ी सी कलौंजी लगा देंगे, छिड़क देनी है और ऊपर से कटे हुए धनिया की पत्ती डाल दीजिए और फिर बेलन से अच्छे से बेल लीजिए ताकि ये रोटी पर चिपक जाएँ। इस तरह से उतरेंगे नहीं। आप अगर इस तरह डाल के बेलेंगे तो ये चिपक जाएँगे। ये देखिए, एक नान को बना के मैंने तैयार कर लिया है। इसी तरह से मैं एक और नान बना के दिखाती हूँ और आप एक बार ज़रूर बनाकर अपने बच्चों को खिलाएं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और साथ में बनाऊंगी मैं छोले की सब्ज़ी, तो वो वीडियो भी मैंने चैनल पर डाली हुई है, आप उसको भी जाकर देख सकते हो। और ये देखिए, दोबारा फिर से हमने लोई को थोड़ा सा दबा के तेल लगा के और ऊपर से थोड़ा सा सूखा मैदा लपेट के फिर से लोई बना के एक रोटी बेल ली है और उसके ऊपर लगा देंगे कलौंजी और धनिया पत्ती लगा के थोड़ा सा फिर बेल के और रख लेंगे।
दो नान को मैंने बेल के रख लिया है और बाकी के साथ की साथ बेलते रहेंगे। और एक पैन लिया है और अच्छे से नीचे से गर्म होने के बाद नान को पलट दीजिए और थोड़ा सा लगाइए देसी घी, ज़्यादा नहीं, थोड़े घी का ही इस्तेमाल करेंगे, बिल्कुल थोड़े का। और गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखिए, ज़्यादा भी नहीं रखनी है, मीडियम टू हाई फ्लेम रखिएगा। और इस तरह से ऊपर घी लगा के पलटे से दबा दीजिए। और फिर हम नीचे वाली साइड पकने के बाद नीचे से पलट देंगे। और ये देखिए कितने अच्छे नान बनकर तैयार हुए हैं, बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट स्पंजी से आप घर पर आसानी से बना सकते हो। ऐसा नहीं है बच्चे नान के लिए तरसें, तो आप इस मेरी वीडियो को देख के आप ज़रूर बनाकर खिलाएं अपने बच्चों को। ये देखिए एक नान पककर तैयार हो गया है। अब हम दूसरा भी इसी तरह से पका लेंगे। नीचे से हल्का ब्राउन होने के बाद हम पलट देंगे और थोड़ा सा देसी घी लगा लेंगे ऊपर नीचे। अगर आप बगैर घी के बनाना चाहते हैं ना तो वो भी बहुत अच्छे बनेंगे, घी की भी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर लगाना चाहें तो थोड़ा सा लगा सकते हो, मैंने सिर्फ थोड़ा सा लगाया है, जिसे थोड़ा सा टेस्ट बढ़ जाएगा, बच्चे और भी खुश होके खाएंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और अगर सब्सक्राइब कर रखा है तो thank you. और ये देखिए दूसरा नान भी पककर तैयार है। इस तरह से घी लगा के अलट पलट करके मैंने पका लिए हैं। और सभी चीज़ें हमारे घर में ही होती हैं, कोई चीज़ें बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। घी, तेल, सोडा, चीनी सब। और हमें सिर्फ ऐसा लगता है पता नहीं कैसे बनाते हैं। अगर हम थोड़ी सी हिम्मत करके बना के देखें ना तो बहुत ही टेस्टी लाजवाब डिश हम घर पर बना सकते हैं। और ये देखिए मैंने तीन नान बनाकर दिखा दिए हैं, बाकी को हम साथ के साथ बनाएंगे। और ऊपर से सभी नान पर थोड़ा-थोड़ा घी लगा दूंगी ताकि दिखने में भी अच्छे लगे और खाने में भी टेस्टी हो। आप घर पर छोटी-मोटी पार्टी में भी इन्हें ट्राई कर सकते हैं। अगर मेहमान आने वाले हैं तो उनके लिए भी बना सकते हैं। और ये देखिए मैं किस तरह से दिखा रही हूँ, कितने नरम और सॉफ्ट स्पंजी बने हैं। तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.